आज हम बनाएंगे यूपी की बहुत ही फेमस रेसिपी और इस रेसिपी को आज हम जिस चीज़ से बनाने वाले हैं उसे बहुत जगह काशी फल, सीताफल या फिर कद्दू भी कहा जाता है। और इसे आज हम बनाएंगे एकदम हलवाई स्टाइल में, वो भी बिल्कुल इजी और एकदम नए तरीके से। पूजा की थाली हो या फिर भंडारे के पत्तल या कोई फंक्शन हो और कोई फेस्टिवल हो तो इस रेसिपी के बगैर अधूरा होता है, क्योंकि बहुत लोग इसे खाना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि ये खाने में थोड़ा सा फीका होता है। लेकिन आज हम इसे जिस तरीके से बनाएंगे, जो कद्दू खाना पसंद नहीं करते वो भी इसे मांग मांग कर खाएंगे, क्योंकि इस तरीके से बनाने के बाद ये काफी स्वादिष्ट बनती है ये रेसिपी।
तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हर रोज़ मुझे मोटिवेट करता है ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी आपके साथ शेयर करने के लिए। और वीडियो के आखिरी में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है करीब एक किलो कद्दू। आप यहाँ पे इस रेसिपी को जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं आप उसके हिसाब से कद्दू लें। कद्दू मार्केट में दो से तीन तरीके का आता है, तो आप इस रेसिपी को बनाने के लिए इस तरीके का कद्दू लें जो कि ना बहुत ज़्यादा कच्चा होना चाहिए ना बहुत ही ज़्यादा पका हुआ। और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो हमने कद्दू लिया है ना वो बहुत ज़्यादा पका हुआ है और ना ही कच्चा है। और अब हम इस कद्दू को पीसेस में काट लेंगे। अपने मन के मुताबिक जैसा चाहे वैसे काट सकते हैं। अगर आप यहाँ पे पीला वाला कद्दू ले रहे हैं तो उसका छिलका थोड़ा सा हार्ड होता है, तो आप उसके छिलके को उतार दें। लेकिन आज हम इसे बिल्कुल भंडारे वाले एकदम ट्रेडिशनल तरीके से बनाने वाले हैं, तो हम यहाँ पे इसके छिलके को नहीं निकाल रहे हैं। और इस तरीके से हम इसके अंदर के बीज को निकाल देंगे। और अब हम इस कद्दू को पीसेस में काट लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे आलू भी डालकर बना सकते हैं। तो कद्दू को हमने यहाँ पे काट कर तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे अच्छी तरीके से धो लेंगे। तो इसमें मैंने यहाँ पे पानी डालकर इसे दो से तीन बार धो लिया है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए एक सूखे मसाले का स्पेशल तड़का होता है, पहले आज हम उसे बना लेते हैं, जिसे हमारे यहाँ पंचफोरन कहा जाता है। और आप इस तड़के को किसी भी रेसिपी में लगाकर उसे बहुत ज़्यादा टेस्टी बना सकते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच कलौंजी, एक छोटा चम्मच राई, एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच सौंफ और एक छोटा चम्मच मेथी दाना, जो कि है इस तड़के की जान। सभी चीज़ों को हम यहाँ पे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
और ये लीजिए हमारा बनकर तैयार हो गया पंचफोरन तड़का। क्योंकि इस रेसिपी को बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए इस तड़के का बहुत ही ज़्यादा मेन रोल होता है और इसे तड़का लगाने से इस रेसिपी में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है और साथ ही में जो इसका टेस्ट है वो दस गुना बढ़ जाता है। और अब हम इस रेसिपी को बनाने के लिए लेंगे लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई में बनाने से इस रेसिपी का बहुत ही ज़्यादा सौंधा सा फ्लेवर आता है। और आप तो जानते ही होंगे कि अगर इसे भंडारे में या फिर इसे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया जाता है तो उसमें लोहे की कढ़ाई का ही यूज़ किया जाता है। कढ़ाई को अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच राई का तेल। आप यहाँ पे इसे बनाने के लिए कोई भी तेल ले सकते हैं जो भी आप खाते हो, लेकिन हमारे यहाँ पे इसे इसी तरीके से सरसों के तेल में बनाया जाता है। तेल को हम यहाँ पे हल्का सा गर्म होने देंगे। जो हमने यहाँ पे पंचफोरन का तड़का बनाया था उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। आप इस पंचफोरन तड़के को किसी भी सब्जी में डालकर आप उस सब्जी का स्वाद सौ गुना बढ़ा सकते हैं, क्योंकि हलवाई इसी तरीके का तड़का लगाकर इस रेसिपी में एक अलग जान भर देता है और जिसे आप किसी भी मील के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अच्छी तरीके से तड़के को चटकने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच हींग। इस कद्दू की रेसिपी में हींग का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप यहाँ पे हींग जरूर डालें। और साथ ही में हम इसमें डालेंगे तीन से चार साबुत लाल मिर्च। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आठ से दस बारीक कटी हुई लहसुन की कली। जैसे ही लहसुन का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च, जिसे मैंने इस तरीके से बीच से काट लिया है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को डालने के बाद हम इस तड़के को अच्छी तरीके से भूनेंगे। अगर आप प्याज या लहसुन खाना पसंद नहीं करते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। हल्का सा प्याज पकने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक और इसे डालने के बाद इन सभी के साथ इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। कद्दू खाने में थोड़ा सा फीका होता है, बहुत लोग इसे खाना पसंद नहीं करते, लेकिन अगर आप इस तरीके से इसे बनाएंगे तो जो कद्दू खाना पसंद नहीं करते वो भी इसे मांग मांग कर खाएंगे। तो प्याज को हमने अच्छी तरीके से भून लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चार से पाँच करी पत्ता। तो सारे तड़के को हमने यहाँ पे अच्छी तरीके से भून कर तैयार कर लिया है। और इसमें अब हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, हल्का सा मिक्स कर देंगे। इसके बाद हमने जो यहाँ पे कद्दू काट कर रखा हुआ है उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। और इसे यूपी में कद्दू भोपला या फिर कोहड़ा भी कहा जाता है, लेकिन हम लोग यहाँ पे इसे महाराष्ट्र में भोपले के नाम से जानते हैं। इसे डालने के बाद अच्छी तरीके से इसे चलाते हुए दो मिनट तक भूनेंगे।
तो कद्दू हमारा अच्छी तरीके से पक जाए तो इसे हम इस तरीके से ढककर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर ही हम पकाकर तैयार करेंगे। जब तक हमारी सब्जी पक रही है तब तक हम बना लेते हैं इसमें डालने के लिए एक स्पेशल मसाला। तो इसके लिए हम यहाँ पे एक बाउल में लेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च यहाँ पे आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसा भी आप तीखा खाना पसंद करते हो। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर, आधा कप हम इसमें डालेंगे पानी और इस मसाले को भिगा देंगे। कभी-कभी क्या होता है कि हम डायरेक्ट कढ़ाई में मसाले डाल देते हैं और थोड़ी सी चूक की वजह से हमारे मसाले जल जाते हैं। अगर आप इस तरीके से इस मसाले को डालेंगे तो वो जलेगा भी नहीं और इस मसाले का एक अलग ही फ्लेवर आता है इस रेसिपी में, जैसे कि हलवाई लोग बनाते हैं। फूल कर ये मसाला काफ़ी सूख गया है तो अब हम इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच पानी और पानी डालने के बाद डायरेक्ट मसाले को हम कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इसे चलाते हुए इस मसाले को थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। मसाला हमारा अच्छी तरीके से पक जाए तो कढ़ाई के ऊपर लीड लगा देंगे और मसाले को बिल्कुल लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट तक पकने देंगे। और इसे ढके हुए मुझे पूरा डेढ़ मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि जो हमारा मसाला है वो अच्छी तरीके से पक चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अगर आप इसका चटपटा फ्लेवर खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पे नमक के साथ इसमें आधा चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि इस सब्जी का एकदम खट्टा मीठा और तीखा फ्लेवर हो जाएगा। लेकिन हम लोग यहाँ पे मीठा खाना पसंद नहीं करते हैं तो मैं इस सब्जी को तीखा ही रखूँगी। और सब्जी हमारी अच्छी तरीके से पक जाए तो इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कटोरी पानी। अगर आप इस सब्जी में ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। एक बार हम इसे और ढक देंगे। तो सब्जी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है और लास्ट में हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि सब्जी बनने के बाद ही एकदम लास्ट में आप इसमें गरम मसाला डालें। इससे क्या होगा कि जो सब्जी का फ्लेवर है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और मसाले की खुशबू इस सब्जी में बनी रहती है। गरम मसाला डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे ढेर सारी बारीक कटी हुई हरी धनिया। और ये लीजिए बनकर तैयार हो गई हमारी यूपी की बहुत ही ज़्यादा फेमस kaddu ki sabzi. वैसे तो ये पूरी पराठे के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, लेकिन आप इसे किसी मील के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और इस तरीके से छिलके के साथ बनी हुई हलवाई स्टाइल kaddu ki sabzi बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगती है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगी। बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आती है।
ये यूपी की इतनी ज़्यादा फेमस रेसिपी है कि इसे कोई भी फंक्शन हो या फिर कोई भी त्यौहार हो उसमें ज़रूर बनाया जाता है। तो इस तरीके से आप नई नई रेसिपी को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।